So hey guys, first of all welcome to my channel Jharkhand lab. तो गाइज यहाँ पे देखिएगा अपडेट आया हुआ है। गाइज ये अपडेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। यहाँ पे देखिए क्या बताया जा रहा है आप लोग का मैट्रिक और इंटर के साथ साथ यहाँ पे कक्षा आठवीं, नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं के लिए भी अपडेट है। उन लोग की कक्षा आठवीं, नौवीं और दसवीं की जो एग्ज़ाम है गाइज जो जनवरी में होनी है वो अब जनवरी में नहीं होगी। तो क्या है अपडेट आप लोग वीडियो में पूरा जानोगे एंड मैट्रिक और इंटर की परीक्षा कब होगी आप लोग भी यहाँ पर जानोगे। तो ये वीडियो सभी के लिए है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें पता चल पाए कि क्या अपडेट है, ठीक है। और आप लोग ज़रूर से इस वीडियो को पूरा देखना, ठीक है। देखिए अब जनवरी में मंथली असेसमेंट और टर्म एग्ज़ाम को आयोजन करने की तैयारी है। यहाँ पे देखिए क्या बोला जा रहा है, अब जनवरी मंथली असेसमेंट और टर्म एग्ज़ाम को आयोजन करने की तैयारी, यानी कि मंथली असेसमेंट के साथ आप लोग का टर्म का जो एग्ज़ाम है, जैसे कि टर्म वन का जो एग्ज़ाम है उसकी आयोजन करने की तैयारी चल रही है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैट्रिक और इंटर का टर्म एग्ज़ाम नहीं हो सका। यहाँ पे बोला जा रहा है मैट्रिक और इंटर का जो टर्म वन का एग्ज़ाम था वो नहीं हो सका। राज्य में मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों का इस महीने ना तो इंटरनल असेसमेंट हुआ और ना ही टर्म वन की एग्ज़ाम यानी कि टर्म का एग्ज़ाम हुआ, ठीक है। छात्र छात्रा पहले टर्म की परीक्षा इसी माह में होनी थी, जो बताया जा रहा है कि छात्र छात्रों को पहले टर्म की परीक्षा इसी माह में होनी थी यानी कि दिसंबर में होनी थी, लेकिन नहीं हो सका। सरकार ने इसका शेड्यूल भी जारी किया था, सरकार ने इसका शेड्यूल भी जारी किया था एक दिसंबर से पंद्रह दिसंबर, लेकिन इस इस बीच में नहीं हो सका। कारण आप लोगों को पता है क्योंकि jac के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष नहीं थे और ना ही सचिव को परीक्षा लेने का अधिकार मिल पाया। लेकिन हाँ, मैं बता दूं गाइस कि कल की वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो इस वीडियो को देख लेना, आप लोग की परीक्षा अब तक क्यों नहीं हुई, क्या कारण है, वो चीज़ आप लोग को पता चल जाएगा, ठीक है। और अगर इस वीडियो को देखोगे, इस वीडियो में मैं आप लोग को बता दूंगा कि आखिरकार परीक्षा कल मतलब परीक्षा क्यों नहीं हो पाई दिसंबर में, या फिर इतना लेट क्यों हो रही है, और या फिर परीक्षा तिथि या फिर एग्ज़ाम डेट या आप लोग का एग्ज़ाम का जो रूटीन है, एडमिट कार्ड वगैरह क्यों नहीं आ पा रहा है, उसके पीछे क्या रीज़न है, ये आप लोग जान जाओगे आज की वीडियो में, ठीक है। अगर नहीं पता है तो। और आप लोग को ये भी पता चल जाएगा कि आप लोग की एग्ज़ाम कब कब होगी और क्या एग्ज़ाम डेट बढ़ेंगे, क्या होगा, ये अभी आप लोग को पता चलेगा, ठीक है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरी देखिएगा। इस वजह से अन्य कक्षा के छात्र छात्राओं को मंथली असेसमेंट तो हुआ, मतलब अन्य जो कक्षाओं का मंथली असेसमेंट जो एग्ज़ाम आप लोग का हो रहा है गाइज वो तो हुआ अन्य कक्षाओं का, लेकिन कक्षा दसवीं और बारहवीं का मंथली असेसमेंट के लिए प्रश्न पत्र छपाए नहीं हो पाए। मतलब जो है कक्षा दसवीं और बारहवीं तो बोर्ड एग्जाम होने थे, तो उन लोगों का मंथली असेसमेंट का ना तो क्वेश्चन पेपर आ पाया और ना ही उन लोग का एग्जाम हो पाया और ना क्वेश्चन पेपर की छपाई हो पाई, तो कुछ भी नहीं हो पाया उन लोग का, मतलब कक्षा दसवीं और बारहवीं का। अब नए साल में, में कक्षा दसवीं और बारहवीं के पहले टर्म की के असेसमेंट के साथ साथ कक्षा आठवीं नौवीं के पहले भी टर्म की परीक्षा निर्धारित है। मतलब यहाँ पे देखिए बोला जा रहा है कि अब जो नए साल है यानी कि 2022 में जो आप लोग की पहले टर्म के असेसमेंट यानी कि पहले टर्म का जो असेसमेंट होता है, ठीक है, जो इंटरनल असेसमेंट सॉरी मतलब जो जे सी आर टी की तरफ से आप लोग जो क्वेश्चन पेपर आता है ठीक है, उसका असेसमेंट के साथ साथ कक्षा आठवीं नौवीं और ग्यारहवीं के टर्म की परीक्षा होने निर्धारित है। जैसा कि आपको पता है कि कक्षा दसवीं और बारहवीं की भी परीक्षा नहीं हो पाई है और ना तो कक्षा आठवीं नौवीं और ग्यारहवीं की जो परीक्षा है वो जनवरी में निर्धारित है, ठीक है। यहाँ पे देखिए टर्म में पहले टर्म निर्धारित है। शिक्षा विभाग ने 10 से 25 फरवरी सॉरी जनवरी के बीच यह परीक्षाएं पूर्व में ही निर्धारित की है। मतलब जो है ये शिक्षा विभाग ने जो है यहाँ पे पहले ही 10 से 25 जनवरी के बीच में ये परीक्षाएं को पूर्व निर्धारित कर दी है, ठीक है। लेकिन जनवरी में कक्षा आठवीं नौवीं और ग्यारहवीं की, की परीक्षा होते नहीं दिख रही। यहाँ पे बोला जा रहा है कि कक्षा आठवीं नौवीं और ग्यारहवीं की जो बोर्ड परीक्षा जो कि जनवरी में होनी है वो जो है अब जनवरी में नहीं होनी है। मतलब अब जो है वो जनवरी में शायद नहीं हो पाएगी क्योंकि पहले कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा होगी, उसके बाद ही जो है कक्षा आठवीं नौवीं और ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा होगी, ठीक है। इसलिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि कक्षा आठवीं नौवीं और ग्यारहवीं की जो बोर्ड परीक्षा जनवरी में होनी है वो अब जनवरी में शायद नहीं हो सकेगी, क्योंकि कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा होनी है। कक्षा दसवीं और बारहवीं जब बोर्ड परीक्षा होगी तो कक्षा आठवीं नौवीं और ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा फिर जनवरी में नहीं होगी। तो कब होगी आप लोग जानोगे। यहाँ पे देखो बताया क्या जा रहा है, यह परीक्षा अब फरवरी में होगी। जी हाँ गाइस, मतलब ये परीक्षाएँ अब जो है फरवरी में होगी। परीक्षाओं के परीक्षाओं में सॉरी परीक्षाओं के समय पर ही नहीं होने से पीछे ब, आ, सबसे बड़ा कारण झारखंड अकादमिक काउंसिल का अध्यक्ष नहीं होना। मतलब जो है परीक्षा समय पर नहीं होने और इसे मतलब पीछे जाने का सबसे बड़ा कारण यह है गाइस कि झारखंड अकादमिक काउंसिल में अध्यक्ष नहीं होना। पिछले करीब साढ़े तीन महीने से अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद खाली है। करीब तीन महीने के बाद इस पद पर राज्य सरकार की ओर से किसी की नियुक्ति नहीं की गई है। जैसा कि आपको पता है कि पिछले तीन महीने से अभी तक राज्य सरकार ने झारखंड अकेडमिक काउंसिल में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति नहीं की है। जैसा कि आपको पता है, आप लोगों को भी पता था कि यहाँ पे अनिल कुमार सॉरी डॉक्टर अनिल कुमार महतो को यहाँ पे और विनोद डॉक्टर विनोद विनोद कुमार सिंह को अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के पद पर नियुक्ति करी गई थी, ठीक है, घोषणा करी गई थी। लेकिन उनके बाद उनका क्या हुआ आप लोग जानोगे इस वीडियो में। देखिए पंद्रह दिन पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के पद के लिए डॉक्टर डॉक्टर अनिल कुमार महतो और उपाध्यक्ष के लिए उपाध्यक्ष के लिए जो है विनोद कुमार सिंह को चुना गया था, ठीक है, मतलब उनकी घोषणा करी गई थी कि ये लोग जो हैं jac के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होंगे, ठीक है। लेकिन अब तक इनके नाम की अधिसूचना जारी नहीं हो सकी है। मतलब गाइस अब तक जो है इनके नाम की अधिसूचना जारी ही नहीं हुई है कि ये लोग jac के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष बने हैं। बस न्यूज़पेपर में आ गया था, न्यूज़ में आ गया था कि jac के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष बन गए हैं।
लेकिन जो ऑफिशियल अधिसूचना होती है, जो ऑफिशियल मतलब राइट मिलता है उनको, जो परमिशंस होते हैं मिलता है मतलब एक तरह से बोल सकते हैं जैक बोर्ड का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का उनको पावर नहीं मिल पाया है। मतलब और नॉर्मली समझो तो जैक बोर्ड में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष नहीं बने हैं, ऐसा समझ लो, ठीक है। तो जबकि कोई काम, इसलिए कोई काम ही नहीं हो पा रहा है क्योंकि जैक बोर्ड में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अभी भी समझो तो नहीं है, क्योंकि जो अनिल कुमार महतो और विनोद कुमार सिंह जो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष बने हैं, इनको जो है फुल्ली पावर ही नहीं मिल पाया है, इनके नाम की जो है अधिसूचना ही जारी नहीं हुई, ठीक है, नोटिस ही जारी नहीं हो पाया है कि ये लोग जो है जैक बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष बने हैं, ठीक है। शिक्षा मंत्री जगन्नाथ, शिक्षा मंत्री प्रस्ताव हेमंत सोरेन के पास भेज दिया, लेकिन अब तक इस पर मंत्री मुख्यमंत्री की अंतिम सहमति नहीं बन सकी। यहाँ पे देखिए हमारे हेमंत सोरेन जी की बात करी जा रही है, ठीक है। और यहाँ पे शिक्षा मंत्री ने जो है प्रस्ताव तो भेज दिया मुख्यमंत्री जी को, लेकिन उन्होंने अभी तक इन पर साइन ही नहीं किया, ठीक है। लेकिन अब तक मुख्यमंत्री से मुख्यमंत्री के अंतिम सहमति नहीं बन सकी, मतलब अंतिम सहमति ही नहीं बन सकी उनके तरफ से कि जैक बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष बनेंगे। पता नहीं क्यों नहीं बन पाई है ये, तो खैर अब मुख्यमंत्री जी ही बता पाएंगे, ठीक है। मुख्यमंत्री की मंजूरी के बाद प्रस्ताव शिक्षा विभाग में आएगा और उसके बाद अधिसूचना जारी हो सकेगी। मतलब जो है मुख्यमंत्री की जैसे ही प्रस्ताव, मतलब मुख्यमंत्री की मंजूरी, जैसे मुख्यमंत्री की जैसे ही परमिशन मिल जाएगा कि हाँ अब यही जैक बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष रहेंगे, तो उसके बाद जो है शिक्षा विभाग की तरफ से अधिसूचना जारी करी जाएगी कि जैक बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अब ये रहेंगे और जो भी जैक बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद होता है ये संभालेंगे और जो भी उनका काम होता है वो करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है, मतलब जब तक अधिसूचना जारी नहीं हो पाएगी इस आप लोग का एग्जाम डेट या फिर एग्जाम के रिलेटेड कोई भी नोटिस नहीं आएगी। अब डिपेंड करता है मुख्यमंत्री जी की, मतलब हमारे हेमंत सोरेन सर के जो भी है सब भी उन्हीं के पास है कि वो जब तक परमिशन नहीं देते हैं तब तक आप लोग एग्जाम नहीं होगा, ये समझ लो, ठीक है। दस दिसंबर को शिक्षा मंत्री ने आ, ने ही नाम की की थी घोषणा। जैसा कि आपको पता है दस दिसंबर को शिक्षा मंत्री सर ने, मतलब जगन्नाथ महतो सर ने जो है यहाँ पे आप लोग के matric sorry Jharkhand academic council के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के नामों की घोषणा कर दी थी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल के नए अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नामों की घोषणा शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो ने दस दिसंबर को ही कर दी थी, दस दिसंबर को ही कर दी थी। पंद्रह दिन बीतने के बाद अब तक अधिसूचना की संबंधित कार्रवाई नहीं हो सकी। शिक्षा विभाग शिक्षा विभाग से फाइल पिछले सप्ताह मुख्यमंत्री के पास भेज दी गई। मतलब जो है आप लोग को पता होना चाहिए कि आप लोग का जो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की पद की जो नियुक्ति का जो आ, मतलब नाम की जो घोषणा करे गए थे गाइज, वो दस दिसंबर को ही करे गए थे और पंद्रह दिन हो चुका है और फाइल भी भेजा जा चुका है हमारे मुख्यमंत्री जी को, लेकिन अब तक वहाँ से कोई भी रिस्पांस नहीं मिला है। झारखंड विधानसभा के शीतकालीन सत्र चलने की वजह से इस से उस दौरान अधिसूचना जारी नहीं हो सकी। मतलब जो है झारखंड विधानसभा में जो है शीतकालीन सत्र चल रहा था, जिसके वजह से उस दौरान में अधिसूचना जारी नहीं हो सकी। ऐसे में उम्मीद है उम्मीद करी जा रही है अगले एक दो दिनों में अधिसूचना जारी हो सकेगी। जी हाँ गाइस, यहाँ पे देखिए सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात करी गई है कि जय झारखंड विधानसभा के जो वहाँ पे हैं गाइस, वहाँ पे शीतकालीन का मौसम चल रहा था, ठीक है, छुट्टियाँ वगैरह चल रही थी शायद, जिसके वजह से वहाँ पे अधिसूचना जारी नहीं हो सकी है। लेकिन ऐसे में उम्मीद जताया जा रहा है कि अगले एक दो दिन में जो है अधिसूचना जारी हो सकेगी, ठीक है। मतलब एक दो दिन में बहुत ही जल्द आप लोग की अधिसूचना जारी हो जाएगी कि जैक बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति में मतलब इनको पूरा राइट मिला जाए, दिया जाए, और उसके बाद जो है गाइस आप लोग एग्जाम डेट वगैरह आप लोग को फटाफट से मिल जाएगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा गाइस और Jharkhand Lab डॉट कॉम पर जा करके विजिट कीजिएगा, ठीक है। Jharkhand Lab डॉट कॉम आप लोग को जो गूगल पे सर्च कीजिएगा आप लोग को एक वेबसाइट मिलेगा, वेबसाइट पे जाकर के आप लोग सारे अपडेट्स देख पाओगे और आप लोग वहीं से आप लोग का जैसे डेट, डेट शीट आता है गाइस, ठीक है, आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर पाओगे। परीक्षा संचालन का प्रभार अब तक नहीं मिला, जो है परीक्षा संचालन का प्रभार जो है अब तक नहीं मिला है। जैक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का प, आ, के नाम की पूर्व घोषणा कर दी गई है, लेकिन आप लोग बता दो कि जैक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के नाम की घोषणा पूर्व कर दी गई है, लेकिन परीक्षा संचालन की जिम्मेवारी जैक के सचिव को देने की तैयारी थी। आप लोग को बता दूं कि जैक के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की घोषणा तो पहले ही कर दी गई है और परीक्षा संचालन का जो जिम्मेवारी है सचिव को देने की तैयारी थी, लेकिन अब तक ना तो जैक के सचिव को ही परीक्षा लेने का प्रभार मिला पा मिल पाया या फिर दिया गया, और ना ही यहाँ पे जैक बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की अधिसूचना जारी की गई। यानी कि जो गाइस आप लोगों को परीक्षा लेने का जो अधिकार था पहले जैक के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अध्यक्ष के पास होता था, ठीक है, तो वो तो नहीं थे उस टाइम, लेकिन वहाँ पे सचिव को देने की बात करी गई थी, सचिव को भी नहीं दिया गया और ना ही जैक बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति की अधिसूचना जारी की गई है। इससे सबसे बड़ा संकट राज्य के कक्षा आठ, देखिए कक्षा आठ से बारह तक के छात्र छात्राओं पर पड़ रही, मतलब जो है इससे सबसे बड़ी संकट जो है कक्षा आठ से बारह तक के छात्र छात्राओं पर पड़ रही है, ठीक है। इस, इसकी समय आ, इसकी समय सीमा भी शिक्षा विभाग पूर्व ही में तय कर दी, मतलब जो इसकी समय थी यही जो भी चीज़ें थी वो शिक्षा विभाग ने पहले ही तैयार कर दी थी, जो लैप्स कर जो लैप्स कर मतलब जो चली गई, ठीक है। कर्मचारियों और अधिकारियों के वेतन भुगतान का अधिकार अध्यक्ष की नियुक्ति होने तक औपचारिक रूप से जैक सचिव को दिया है। मतलब जो है कर्मचारियों का जो भुगतान करने का जो भी परमिशन था वो जैक के सचिव जब तक नहीं है तब तक वहाँ पे, सॉरी जैक के जब तक अध्यक्ष नहीं है तब तक जैक के सचिव कर पाएंगे पेमेंट वगैरह भाई, ठीक है। वही शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इंटरमीडिएट के में सभी में अधिक छात्र छात्रों का नामांकन ले लेने का और इंटर डिग्री कॉलेजों में सीट बढ़ोतरी करने की मंजूरी दे दी थी। अब वह वह भी जैक अध्यक्ष स्वीकृति से लंबित है। मतलब जो यहाँ पे देखिए बोला जा रहा है कि मतलब यहाँ पे जैक में सचिव नहीं होने की वजह से बहुत ज़्यादा काम रुका हुआ, जैसे कि आप लोग एग्जाम से रिलेटेड आप लोग का मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पे बहुत ज़्यादा एडमिशन इस बार हुए हैं, क्योंकि पिछले वर्ष सभी लगभग बहुत सारे स्टूडेंट्स पास हुए थे, जिसकी वजह से आ, सभी बहुत सारे इंटर कॉलेजेस में सीट की बढ़ोतरी का जो मंजूरी दिया गया था जगन्नाथ महतो की तरफ से, वो जो है जैक के अध्यक्ष की स्वीकृति के चलते अभी तक पेंडिंग में ही पड़ा हुआ है।
ठीक है। और यहाँ पे आप लोग का जो है एक दो दोनों में हो सकता है आप लोग का अधिसूचना जारी कर दी जाए कि जैक बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति के बारे में, ठीक है। और उसके बाद जो है आप लोग का मतलब जो गाइज आप लोग का जनवरी में जो है एग्जाम डेट आप लोग का आ जाएगा कि आप लोग एग्जाम कब होगा, कैसे होगा और कब स्टार्ट करा जाएगा, ठीक है। सारी चीज़ें आप लोग का आ जाएगा, एडमिट कार्ड वगैरह। और यहाँ पे देखिए कक्षा 8वीं, 9वीं और 11वीं की जो परीक्षा तिथि है गाइज वो अब फरवरी में होने की संभावना है, आप लोग देख सकते हो, क्योंकि जनवरी में आठ कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षा होगी, तो ऑब्वियसली फरवरी में आप लोग की कक्षा 8वीं, 9वीं और 11वीं की बोर्ड परीक्षा होगी, ठीक है। तो यही है गाइस इस वीडियो में, इस आर्टिकल में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, आर्टिकल अच्छा लगा, मतलब नोट आप लोग को जो भी अपडेट है अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और चैनल में पहले बार आओ सब्सक्राइब करके जाना यार। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching video guys.